नमस्कार दोस्तों, parma Education के यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों की जो कमेंट आ रहे थे कि सर संस्कृत शिक्षण पे भी बना दीजिए क्लास, तो आज हमने संस्कृत शिक्षण के पंद्रह महत्वपूर्ण प्रश्न लिए हैं। तो देखते हैं आज किन किन लोगों का कितना सही होता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं आज हम अपने पहले प्रश्न की ओर। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक बार बात जरूर हम कहेंगे कि संस्कृत शिक्षण की भाषा जो होती है ये पढ़ने में बहुत ही कठिन होती है। अगर उच्चारण करते समय कुछ दोष हमारे द्वारा निकल जाए तो उसके लिए पहले से ही क्षमा याचना करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन आप लोगों का टारगेट वही रहेगा, पंद्रह में से बारह प्रश्न आज आप लोगों को रहेगा। देखते हैं पंद्रह में से बारह किन लोगों का सही होता है संस्कृत शिक्षण में। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं आज का हमारा प्रश्न पहला क्या कह रहा है। पहला प्रश्न कह रहा है कि साहित्य शिक्षण किम सर्वाधिकम महत्वपूर्ण। कह रहा है तो साहित्य शिक्षण के पाठ के संदर्भ में सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है। पहला कह रहा है शब्दकोश है, दूसरा कह रहा है पाठस्य संदर्भ है, तीसरा कह रहा है समय सम्यक उच्चारण और चौथा कह रहा है कि छंद ज्ञान। तो जल्दी से बताइए पहले का आंसर क्या होगा। कह रहा है कि साहित्य शिक्षण किम सर्वाधिकम महत्वपूर्ण। कह रहा है कि साहित्य शिक्षण के पाठ के संदर्भ में सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है। तो पहला कह रहा है कि शब्दकोश, दूसरा कह रहा है पाठस्य यानी पढ़ने के संदर्भ में, और तीसरा कह रहा है सम्यक उच्चारण यानी सही सही उच्चारण, और चौथा कह रहा है कि छंद ज्ञानम यानी छंदों का ज्ञान होना। तो साहित्य में छंदों का ज्ञान होना कह रहा है, कह रहा है कि सम्यक उच्चारण यानी सही सही उच्चारण अब पढ़ने के संदर्भ में कह रहा है या फिर शब्दकोश से होगा। तो जल्दी से बताइए पहले का आंसर क्या होगा हमारा। तो पहले का आंसर क्या होगा हमारा जल्दी से बताइए। तो पहले का आंसर होगा हमारा दूसरा, पाठस्य संदर्भ। चलिए जान लेते हैं क्या कहता है कि कि सर्वाधिक महत्वपूर्ण शब्दकोश ना ही समान रूप से उच्चारण और ना ही छंद ज्ञान ज्ञान है, और छंद ज्ञान की आवश्यकता पद्य शिक्षण के अंतर्गत आता है। जो छंद ज्ञान का छंद ज्ञान का जो उच्चारण आता है या ये जो होता है ये पद्य शिक्षण के अंतर्गत आता है। पाठ के संदर्भ के अंतर्गत ये सभी विकल्प सम्मिलित हो सकते हैं, यानी ये जो तीनों चारों प्रश्न हैं ये पाठ के संदर्भ में सम्मिलित हो सकते हैं। ये ये भी आ सकता है, शब्द शब्दकोश भी आ सकता है, पाठ पाठ संदर्भ के अंदर उच्चारण भी आ सकता है और छंद भी आ सकता है। तो इस आधार पे हमारा पहले का आंसर होगा दूसरा, पहले का आंसर हमारा दूसरा होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से एक बार जरूर कह देंगे कि एक बार लाइक और कमेंट जरूर कर दीजिए। जिन भाइयों ने अभी तक सब्सक्राइब चैनल को नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारा हौसला और भी बना रहे। तो चलिए देखते हैं दूसरा प्रश्न हमारा क्या कह रहा है। दूसरा प्रश्न कह रहा है कि ज्ञानार्थ, कह रहा है कि ज्ञानार्थ ज्ञानार्थ अज्ञानार्थम किम समूप उपयुक्त, यानी कह रहा है हमारा कि शब्द ज्ञान का अर्थ ज्ञान विविध संदर्भ में शब्द प्रयोग के लिए उपयुक्त विकल्प है। यानी शब्द का जो शब्द का जो ज्ञान है इसका अर्थ है विविध संदर्भ में अनेक अनेक संदर्भों में शब्द प्रयोग के लिए उपयुक्त होता है, उपयुक्त हो सकता है। ऑप्शन है पहला अंग अलंकाराणाम परिचय के लिए, और दूसरा कह रहा है वर्ण विन्यास के लिए, तीसरा कह रहा है कवि परिचय के लिए, और चौथा कह रहा है कि विविध संदर्भ भेष शब्द प्रयोग, यानी कह रहा है कि विभिन्न संदर्भों के शब्द प्रयोग में हो सकता है चौथा, और दूसरा कह रहा है कि कवि के परिचय के लिए, और तीसरा कह रहा है, दूसरा कह रहा है कि वर्ण विन्यास के लिए, और चौथा पहला कह रहा है कि अलंग अलंग यानी अंकों के परिचय के लिए, यानी जो अंग अंग है उपयुक्त, जो उसके जो संस्कृत भाषा के अंग है, कारनाम है, परिचय है, उसकी संस्कृत भाषा के परिचय के लिए कह रहा है। दूसरा कह रहा है उसके वर्ण विन्यास के लिए, तीसरा कह रहा है हमारा विपिर कवि परिचय के लिए, यानी कवि का परिचय देने के लिए, और चौथा कह रहा है कि विविध संदर्भ है, संदर्भ यानी विभिन्न संदर्भों का शब्द प्रयोग करने के लिए कह रहा है। तो दूसरे का आंसर जल्दी से बता दीजिए कि दूसरे का आंसर हमारा क्या होगा। तो दूसरे का आंसर होगा हमारा चौथा, यानी विभिन्न संदर्भ संदर्भ ज्ञान का जो अर्थ होता है उसे विभिन्न तरीकों से हम सब उसका प्रयोग कर सकते हैं हमारा। कह रहा है जैसे जैसे कह रहा है कि शब्द ज्ञान का का अर्थ ज्ञान विविध संदर्भ में शब्द प्रयोग का उपयुक्त विकल्प हो सकता है। तो इसके आधार पे हमारा कह रहा है कि नियम परक स्मरण, यानी नियम नियम जो परक है, यानी जो नियम से चलता है उसके ज्ञान का अर्थ ज्ञान उपयुक्त विकल्प हो सकता है। वर्णों के विन्यास विन्यास करने में से जो शब्द होते हैं ज्ञान का अर्थ ज्ञान का उपयुक्त विकल्प हो सकता है। तो इस आधार पे हमारा जो है दूसरे का चौथा सही है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की ओर, देखते हैं हमारा तीसरा प्रश्न क्या कह रहा है कि तीसरा प्रश्न हमारा कह रहा है कि व्याकरण जो है शिक्षार्थ शिक्षार्थ शिक्षार्थम किम सर्वाधिक महत्वपूर्ण, यानी कह रहा है व्याकरण जो है शिक्षा के शिक्षा के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण क्या है व्याकरण। कह रहा है कि व्याकरण शिक्षण के लिए शिक्षण के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण विकल्प कौन सा है। तो पहला कह रहा है कि नियमान स्मरणम, और दूसरा कह रहा है विभिन्न संदर्भेषु पाठ्य बिंदुनाम अभ्यास, और तीसरा कह रहा है स्वच्छ सुंदर लेख, और चौथा कह रहा है जीवन कौशलानी। तो इसका आंसर जल्दी से बता दीजिए क्या होगा। कह रहा है तीसरे का हमारा कि व्याकरण शिक्षण के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण विकल्प है। कह रहा है व्याकरण जो है इस व्याकरण जो है शिक्षण यानी शिक्षण शिक्षण के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण विकल्प कौन सा है चारों में से। तो जल्दी से बताइए तीसरे का कौन होगा। पहला नियम नियम स्मरण कराना बालकों को, दूसरा कह रहा है विभिन्न संदर्भ पाठ पाठ्य बिंदु अभ्यास करना, यानी विभिन्न जो संदर्भ हैं उसके पाठ बिंदुओं को अभ्यास करना, और तीसरा कह रहा है कि सुंदर जो स्वच्छ है एकदम सही और सुंदर लेख लिखने के लिए कह रहा है, और चौथा कह रहा है कि जीवन कौशलान यानी जीवन के कौशल के लिए उन्हें व्याकरण शिक्षार्थी का ज्ञान देना आवश्यक है। तो जल्दी से बताइए तीसरे का आंसर हमारा क्या होगा।
तो तीसरे का आंसर होगा हमारा दूसरा, सभी लोगों के आंसर सही आ रहे हैं। तीसरे का दूसरा होगा हमारा कि विभिन्न प्रकार के संदर्भों के पाठ बिंदु का अभ्यास अभ्यास जो होता है ये नियम परक श्रवण कर, कराना होता है और सुंदर लेख लिखने के लिखने से और ना ही जीवन के कौशल, इन सभी विकल्पों का व्याकरण शिक्षण पर कोई महत्वपूर्ण प्रभाव नहीं डालता। ये जो पहला कह रहा है नियम नियम का, स्वच्छंद लेख का, जीवन कौशलानी का, ये जो है बालक के शिक्षण पर कोई प्रभाव नहीं डालता। लेकिन जो दूसरा कह रहा है विभिन्न संदर्भ पाठ्य पुस्तक का अभ्यास, इसका जो महत्व है ये बालक के अभ्यास कार्य पे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रभाव डालता है। इसे बालक की जो श्रवण शक्ति होती है और जो इन इंद्रजनित जो उनकी ज्ञानेंद्रियाँ होती हैं एकत्रित होती है अभ्यास करने से, उनमें रुचि उत्पन्न होती है। तो इस आधार पे हमारा तीसरा जो होगा, तीसरे का दूसरा सही है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं चौथे प्रश्न के लिए, देखते हैं चौथा प्रश्न हमारा क्या कह रहा है। चौथा प्रश्न कह रहा है कि अभिप्रेरक लेखन लेखनम निम्न निम्नलिखित कुत्र अंतर्निहितम अस्ति। जो हमारा चौथा प्रश्न हमारा कह रहा है कि एक ऐसा लेख जो अभिप्रेत अभिप्रेरित यानी जो बल होता है, बल देना, अभिप्रेरित जो होता है उसकी, उसका मन, उसका तात्पर्य जो होता है बल देना किसी पे प्रदान करता हो। एक ऐसा लेख जो अभिप्रेरित प्रदान करता हो उसके अंतर्निहित है, यानी उसके अंतर्निहित कौन सा है। इसका कह रहा है हमारे चौथे का जो प्रश्न है उसका अर्थ ये होगा कि ऐसा एक ऐसा लेख जो जिसका अभिप्रेरित प्रदान करता हो उसके अंतर्गत कौन-कौन से आते हैं। पहला कह रहा है कार्य मूल्यांकन संपादक प्रतिपत्राणि, और दूसरा कह रहा है कि चरित्रम आत्मचरित्रम, और तीसरा कह रहा है विश्वकोश लेखा लेखा, और तीसरा सॉरी और आगे कह रहा है लेखा चित्राणि, और चौथा कह रहा है कि समाचार पत्री पत्रवेदनानि पाठ्यपुस्तकानि। यानी इसका अर्थ हमारा क्या होगा, तो जल्दी से बताइए कि चौथे का हमारा क्या होगा। चौथे का कह रहा है कि एक ऐसा लेख जो अभिप्रेरित यानी बल प्रदान करता हो हो उसके अंतर्गत कौन है, अंतर्निहित यानी उसके अंतर्गत कौन कौन से आ सकते हैं। तो पहला कह रहा है कि कार्य मूल्यांकनम संपादक प्रतिपत्राणि, दूसरा कह रहा है कि चरित्रम आत्मचरित्रम, और तीसरा कह रहा है विश्वकोशः लेखाः, और कह रहा है कि रेखा चरित्राणि, और चौथा कह रहा है कि समाचाराः प्रतिवेदनानि पाठ्यपुस्तकानि। तो जल्दी से बताइए चौथे का आंसर क्या होगा हमारा। तो चौथे का आंसर होगा हमारा पहला कार्य मूल्यांकनम संपादकम प्रति प्रतिपत्राणि। इसका जो अर्थ होता है कार्य मूल्यांकन और उसमें संपादकीय पत्रों पत्रों में ना कि अभिप्रेरित करता है, उसमें अभिप्रेरित करता है और चा जो चरित्र होता है उसका आत्मचरित्र से लेख के लिए होता है। संपादकीय जो संपादकीय के अंतर्गत चरित्र सम्मिलित होता है, जो संपादकीय होता है उसके ये संपादकीय जो है इसके अंतर जो होता है चरित्र का चरित्र का समाहित होती है उसमें और और विश्वकोश जो होता है, यानी जो ये विश्वकोश कोश होता है, ये चरित्र निर्माण जो होता है, ये इसी के अंतर्गत आता है और विश्वकोश भी इसी के अंतर्गत आता है और समाचार जो होता है इसके अंतर्गत ही आएगा। ये चारों जो तीनों जो हैं ये, ये कार्य मूल्यांकन संपादक पत, पत्र पत्राणी के अंतर्गत ही आएँगे। इसी आधार पे हमारा चौथे का पहला सही होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं पाँचवें प्रश्न की ओर। देखते हैं पांचवा प्रश्न हमारा क्या कह रहा है कि पांचवा प्रश्न कह रहा है हमारा कि छात्राणाम बहुविध ज्ञान, यानी छात्रों के बहुविध ज्ञान ज्ञान कौशल और विकासार्थ शिक्षणाम कृते कह मार्ग उत्तम। जो हमारा जो पांचवा कह रहा है कि छात्रों के बहु बहुविध ज्ञान कौशल के विकास के लिए शिक्षक का कौन सा मार्ग उत्तम है। शायद बता, शायद संस्कृत भाषा में हम शायद समझाने में शायद थोड़ा कठिनाई उत्पन्न हो रही है, लेकिन जहाँ तक हो रहा है अपने अपने वाणी के द्वारा आप लोगों को संस्कृत भाषा का जो जितने भी अर्थ है बताते चल रहे हैं कि कह रहा है कि छात्राणाम यानी छात्रों के बहुविध ज्ञान कौशल के विकास के लिए शिक्षक का कौन सा मार्ग उत्तम है। यानी जो छात्र होते हैं उनके बहुविध बहु बहुविध ज्ञान कौशल के विकास में शिक्षक का क्या मार्ग होता है, उत्तम होता है, कौन सा उनका कार्य होता है। तो पहला कह रहा है कि पठन निर्देशानार्थ छात्रेभ्य केचन प्रश्नाम दायित्व। और दूसरा कह रहा है कि पाठ अवबोधनार्थ छात्राः नूतन नूतन शब्दनाम शब्दनाम अर्थ स्मरेषु। और तीसरा कह रहा है कि छात्र पाठ पाठ्यासम अधिकृत्य स्वयं नूतन चिंतनशील प्रश्नानाम और निर्माणार्थ प्रेरित। तो इसका अर्थ बताइए जल्दी से कि पांचवें का क्या होगा उत्तर। तो पांचवें का उत्तर जल्दी से बताइए। हमको लगता है कि आप लोगों को, आप लोग प्रश्न पढ़ते ही देख लिए होंगे कि कौन सा ऑप्शन सही है। यहाँ पे चिंतनशील दे दिया है और निर्माण करने के लिए दे रहा है कि अधिकृत स्वयं नूतन यानी स्वयं से करने के लिए कह रहा है और चिंतनशील शील प्रश्नों को सोचता है और निर्माण करता है। तो इस आधार पे हमारे पांचवें का तीसरा सही सही है। तो देख लेते हैं क्या कह रहा है तीसरा। तीसरा कह रहा है कि छात्र पाठ्यांश का अध्ययन कर नए चिंतनशील प्रश्नों का निर्माण करने के लिए प्रेरित करता करना चाहिए उनको, छात्रों को। और कह रहा है कि पाठ के लिए निर्देशन देना और प्रश्न देना, उन्हें छोटे छोटे निर्देश देना और प्रश्न देना देना चाहिए। और पाठ का अवबोध संबंधी नए शब्दों के अर्थों का स्मरण कराना चाहिए करना चाहिए ताकि बालक की रुचि उसमें बरकरार रहे पढ़ने में। तो इस आधार पे पाँचवें का हमारा तीसरा सही होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं छठे प्रश्न की ओर। देखते हैं छठा प्रश्न हमारा क्या कह रहा है। तो एक बार लाइक और कमेंट जरूर कर दीजिए। जिन भाइयों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। वैसे आप लोगों के उत्तर सही ही आ रहे हैं सभी लोगों के। तो चलिए देखते हैं छठा प्रश्न हमारा क्या कह रहा है। कह रहा है कि शीर्षक वाक्येन अभिप्राय अस्ति। कह रहा है कि शिक्षक के वाक्येन अभिप्राय अस्ति।
यानी शीर्षक शीर्षक का अभिप्राय क्या है, अस्ति, किससे है? पहला कह रहा है कि निबंधस निबंधस्य मुख्य भाव से है, दूसरा कह रहा है काभस्य का, काव्यस्य निबंधस्य शीर्षकम से है, और तीसरा कह रहा है कि अनुच्छेदस्य प्रमुख विचार से है, और चौथा कह रहा है कि कस्यापि निबंधस्य प्रलेखस्य प्रलेखस्य वा उपशीर्षकम। तो जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। छठे का कि शीर्षक वाक्य का अभिप्राय क्या है, तो जल्दी से बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। तो छठे का आंसर होगा हमारा, जल्दी से बताइए, जल्दी से आंसर बताइए छठे का क्या होगा। तो छठे का आंसर होगा हमारा तीसरा, छठे का आंसर होगा हमारा तीसरा। तो चलिए जान लेते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है शीर्षक वाक्य को तभी समझा जा सकता है, इसमें कह रहा है कि शीर्षक वाक्य को तभी समझा जा सकता है जब अनुच्छेद के विषय में ज्ञान हो। यानी जो शीर्षक का जो जो पाठ्यक्रम है उसका शीर्षक जो है उसे तभी समझा जा सकता है जब तक उसमें आप आपका ज्ञान हो। ठीक है, अनुच्छेद के विषय में ज्ञान हो, इसलिए सर्वप्रथम अनुच्छेद के विषय पर विचार किया जाता जाता है। इसके माध्यम से शीर्षक के विषय में ज्ञात होता है। पहले अनुच्छेद का ज्ञान होना होता किया जाता है, इसके माध्यम से फिर शीर्षक का के विषय में विषय में ज्ञात होता है। तो इस आधार पर छठे का हमारा तीसरा सही होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं सातवें प्रश्न की ओर, देखते हैं सातवां प्रश्न हमारा क्या कह रहा है। अगर संस्कृत भाषा पढ़ाते समय कोई भी त्रुटियां हो रही है तो उसके लिए पहले से ही हम अपनी कमियों को स्वीकार करते हैं। तो चलिए देखते हैं सातवां प्रश्न क्या कर रहा है। छात्राः शांतिपूर्ण जीवनाम प्रेरितः भवति, परस्पर मिलित्वा वसेयुः अन्वेषा कृते च कार्यकृतु सज्जिताः भव भवेतु इति इति एते बहवः समृद्धाः शिक्षा कथ्ये। कह रहा है कि शिक्षक को जब भी कोई कार्य करने के लिए, कह रहा है कि शिक्षक को जब भी कोई कार्य करने के लिए अभिप्रेरित दी जाती है, दी जाती है, सॉरी शिक्षक नहीं होगा, यहाँ पे छात्र दिया है तो इसके लिए सॉरी चाहते हैं कि कह रहा है कि छात्रों को जब भी कोई कार्य करने के लिए अभिप्रेरित दी, अभिप्रेरणा दी जाती है है परस्पर समान रूप से कार्य करना करना, मिलकर रहना, कार्य कार्य करना, शांतिपूर्ण जीवन के लिए अभिप्रेरित करता करना, सद्भावना बनाए रखना बनाए रखना और इस इस प्रकार की जीवन जीवन नैतिक शिक्षा पर आधारित होता है। कौन सा है वो प्रश्न चारों में से पहला कह रहा है दूरदर्श दूर दूरस्थ शिक्षा, दूसरा कह रहा है शैक्षणिक शैक्षणिकता और तीसरा कह रहा है कि व्यावसायिक शिक्षा और चौथा कह रहा है मूल्य मूल्य शिक्षा।
कह रहा है प्रश्न सातवां कह रहा है छात्रा शांतिपूर्ण जीवन यानी छात्रों के शांतिपूर्ण जीवन अभि अभिप्रेरित भवति, अभिप्रेरित करने के लिए परस्पर मिलित्वा यानी परस्पर मिलकर वैश्यु अन्वेषा कृत्य यानी ऐसा क्या कार्य कार्य कर्तु सज्जता यानी ऐसा का कौन सा कार्य करना चाहिए भवेत इति इति एते भवे समृद्धा शिक्षा कथी यानी शिक्षा से उसका उसमें लगाव रहे, अभिप्रेरित करना, सद्भावना बनाए रखना और जीवन नैतिक शिक्षा पर आधारित हो, इसके लिए हमें क्या करना चाहिए। तो हमारा ऑप्शन है पहला दूरस्थ शिक्षा, दूसरा कह रहा है शैक्षणिक शैक्षणिकता, और तीसरा कह रहा है कि व्यावसायिक शिक्षा, और चौथा कह रहा है मूल्य शिक्षा। तो सातवें का आंसर जल्दी से बताइए कौन सा होगा। तो सातवें का आंसर जल्दी से बताइए। तो सातवें का आंसर होगा हमारा चौथा, मूल्य शिक्षा। मूल्य शिक्षा के द्वारा ही उनके जीवन को जो है हम एकत्रित कर सकते हैं, उनके शांतिपूर्ण जीवन बनाए रखते हैं, और उनमें उनमें जो होती है व्यावसायिक शिक्षा, उन, उनके गुणों को विकसित किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं आठवें प्रश्न की ओर देखते हैं। आठवां प्रश्न हमारा क्या कह रहा है। आठवां प्रश्न हमारा कह रहा है कि पाठ्य वस्तु, जो पाठ्य वस्तु है, निहित विभिन्न शब्द यानी अनेक अनेक शब्दार्थ सहायक सहायक हैं, नूतनानाम परिचितानाम शब्दानाम अर्थ ज्ञान प्रक्रिया केन कौशल समृद्धा। कह रहा है ये कि जब विद्यार्थी पाठ्य पुस्तक आधारित शब्दों के आधार पर नए परिचित शब्दों के अर्थ ज्ञान को समझने का प्रयास करते हैं तो वो कौन सा वो कौन सा कौन सा कौशल होता है। तो पहला कह रहा है कि श्रवणेन यानी सुनने के लिए, भा भाषणेन यानी भाषा बोलने के लिए, और पठनेन यानी पढ़ने के लिए, पठ पढ़ने से, और लेखनेन यानी लिखने से। कह रहा है हमारा प्रश्न जो कह रहा है, पहले एक बार देख लीजिए। प्रश्न हमारा कह रहा है कि कह रहा है कि जब विद्यार्थी पाठ्यपुस्तक आधारित शब्दों के आधार पर नए परिचित शब्दों के अर्थ ज्ञान को समझने का प्रयास करते हैं करते हैं करते हैं तो उस वो कौन सा कौन सा कौशल कहलाता है, किस कौशल से संबंधित है। तो पहला कह रहा है कि श्रवणेन यानी सुनने से, दूसरा कह रहा है भाषण यानी बोलने से, और तीसरा कह रहा है पठनेन यानी पढ़ने से, और चौथा कह रहा है लिखनेन। तो इनमें से आंसर जल्दी से बताइए, आठवें का आंसर क्या होगा। तो जल्दी से आंसर बताइए। तो आठवें का आंसर होगा हमारा तीसरा, पठनेन यानी पढ़ने से होगा। तो चलिए देख लेते हैं क्या कह रहा है। पठन क्रिया द्वारा शब्दार्थ को समझा समझा जो समझा जाता है, अतः पठन क्रिया नए एवं अपरिचित शब्दार्थ शब्दार्थ को समझने के लिए महत्वपूर्ण होता है। यानी जब हम किसी इस किसी भी जो पाठ्य पुस्तक होता है, जब तक हम उसे पढ़ेंगे नहीं तब तक उसके बारे में हम नहीं जान सकते। इसलिए हमें पाठ पठन यानी पढ़ने से ही संबंधित सभी क्रियाओं का ज्ञान होता है। तो इस आधार पे हमारा हमारा आठवें का जो होता है तीसरा सही है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नौवें प्रश्न की ओर देखते हैं। नौवां प्रश्न हमारा क्या कर रहा है।
देखते हैं नवा प्रश्न हमारा क्या कह रहा है। तो नवा प्रश्न हमारा कह रहा है कि अवबोधनात्मक, कह रहा है अवबोधनात्मक, सॉरी, कह रहा है कि अवबोधनात्मक परीक्षणम इर्थ्यन किम किम सर्वाधिक महत्वपूर्ण। कह रहा है कि, कि कह रहा है कि सॉरी, कह रहा है कि किसी भी पाठ पाठ के संदर्भ में संदर्भ में ज्ञान के बिना उस पाठ को जानना विद्यार्थियों के लिए कठिनपूर्ण कार्य है। इसके लिए कौन सा उपयुक्त उपयुक्त सही है, महत्व सही है? तो पहला कह रहा है पाठस्य शीर्षकम शीर्षकम, दूसरा कह रहा है संदर्भ संदर्भस्य ज्ञानम, और तीसरा कह रहा है पाठेषु उपशीर्षकाणि, और चौथा कह रहा है कि लेखना अभ्यास। तो जल्दी से बताइए क्या होगा आंसर नौवें का। कह रहा है किसी पाठ के संदर्भ ज्ञान के बिना उस पाठ को जानना विद्यार्थियों के लिए कठिन पूर्ण कार्य है। इसके लिए कौन सा कौन सा विकल्प सही है चारों में से? तो पहला कह रहा है कि पाठस्य शीर्षक, दूसरा कह रहा है संदर्भ से ज्ञानम ज्ञानम, और तीसरा कह रहा है पाठेषु उपशीर्षकाणि, और चौथा कह रहा है कि लेखना अभ्यास। तो जल्दी से बताइए नौवें का आंसर क्या होगा? तो नौवें का आंसर होगा हमारा दूसरा, संदर्भ से ज्ञानम। कह रहा है कि संदर्भ का ज्ञान अवबोध परीक्षण के लिए आवश्यक होता है, जिससे विद्यार्थी पाठ को भली भांति समझ सकते हैं, तभी अवबोध, यहाँ कह रहा है तभी अवबोध तभी अवबोध परीक्षण के लिए आवश्यक है, यानी अवबोध परीक्षण के लिए आवश्यक होता है। जब तक बालक जो है किसी भी संदर्भ का ज्ञान ज्ञान न कर ले तब तक अवबोध परीक्षण के लिए वो कार्य नहीं कर सकता। इसलिए किसी भी पाठ का ज्ञान हो, होने से अवबोध परीक्षण की आवश्यकता होती है, आवश्यकता है जिससे विद्यार्थी पाठ को भली भांति समझ सकते हैं। अवबोध परीक्षण किया जा सकता है, ना कि पाठ का शीर्षक शीर्षक ये जो पाठ का शीर्षक है नहीं किया जा सकता इस विषय में जानकारी रखकर। और कह रहा है कि उपशीर्षक विषय की जानकारी रखता है। उपशीर्षक यानी यहाँ पे उपशीर्षक यानी पाठ पाठ पाठेश उपशीर्षक से लिया है, और लेखने की क्रिया को संदर्भ जोड़ देता है किसी संदर्भ से ज्ञान से, इसलिए हमारा इसलिए हमारा सही होगा नौवें का दूसरा संदर्भ, संदर्भ से ज्ञान, यानी किसी भी पाठ्य पुस्तक के संदर्भ सहित पहले उसकी उसकी ज्ञान को हम जानते हैं, इसके आधार पे ही सभी सभी का सभी क्रियाओं को को पूरा करते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, दसवें प्रश्न की ओर देखते हैं। दसवां प्रश्न क्या कह रहा है। दसवां प्रश्न हमारा कह रहा है कि वाचन संदर्भ सच्चय कौशलन कौशलेन अभिप्राय। दसवां हमारा कह रहा है कि वाचन संदर्भ से संदर्भ संदर्भ सच्चय कौशलेन अभिप्राय। कह रहा है कि वाचन संदर्भ के के अर्थात बोलने के संदर्भ में में सचयन कौशल का अभिप्राय क्या है। कह रहा है हमारा कि वाचन कह रहा है सॉरी कह रहा है कि वाचन जो होता है, हम बोलते जो हैं उसके संदर्भ में, अर्थात बोलने के संदर्भ में सचयन कौशल का अभिप्राय क्या है? पहला कह रहा है कि टिप्पणी स्वीकार स्वीकरणम, और दूसरा कह रहा है विश्लेषणम, तीसरा कह रहा है व्याख्यानम, चौथा कह रहा है टिप्पणी निर्माणम। कह रहा है पहले टिप्पणी का, टिप्पणी को स्वीकार करना चाहिए, दूसरा कह रहा है विश्लेषण विश्लेषण देना चाहिए, तीसरा कह रहा है कि व्याख्या करना चाहिए, चौथा कह रहा है टिप्पणी को निर्माण करना चाहिए, टिप्पणी का निर्माण करना चाहिए। तो जल्दी से बताइए दसवें का आंसर कौन सा होगा? तो दसवें का आंसर जल्दी से बता दीजिए कौन सा होगा। तो दसवें का आंसर होगा हमारा चौथा, लगभग सभी लोगों का समान ही आंसर आ रहा है। तो दसवें का आंसर होगा हमारा चौथा। चलिए आगे बढ़ते हैं ग्यारहवें प्रश्न की ओर, देखते हैं ग्यारहवां प्रश्न हमारा क्या कह रहा है। ग्यारहवां प्रश्न हमारा कह रहा है कि भाषा कौशल, कह रहा है कि भाषा कौशल मूल्यांकनम नार्थ नार्थम अनिवार्य, यानी कह रहा है भाषा भाषा कौशल के मूल्यांकन के लिए कौन कौन सी विधि अनिवार्य है। तो पहला कह रहा है कि संभाषणम, दूसरा कह रहा है निरंतर श्रवणम, और तीसरा कह रहा है संवाद लेखनम, और चौथा कह रहा है कि भावना गुणम पाठ्य प्रस्तुत विश्लेषणम। तो जल्दी से बता दीजिए ग्यारहवें का क्या होगा। कह रहा है कि भाषा कौशल मूल्यांकन के लिए अत्यधिक आवश्यक है। क्या अत्यधिक आवश्यक है? तो जल्दी से बताइए। कह रहा है कि भाषा कौशल के मूल्यांकन के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण क्या है, आवश्यक है? तो जल्दी से बताइए। संभाषणम, दूसरा कह रहा है कि निरंतर श्रवणम, और तीसरा कह रहा है संवाद लेखनम, और चौथा कह रहा है कि भावना गुणम पाठ्य पाठ्य पुस्तक पुस्तक विश्लेषणम। तो जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर क्या होगा ग्यारहवें का, जल्दी से बताइए। तो इसका अर्थ, पहले का अर्थ होता है संभाषणम का भाषण देना, भाषण देना होगा इसका अर्थ, और निरंतर श्रवणम यानी लगातार सुनते रहना, लगातार लगातार सुनते रहना, और संवाद लेखनम यानी संवाद यानी किसी भी पाठ्य पुस्तक पे लिखते रहना, और चौथा कह रहा है भाषा गुणम यानी भाषा के गुणों को पाठ्य पुस्तकन पुस्तक यानी पाठ्य पुस्तक में विश्लेषणम यानी पाठ्य पुस्तक की भाषा भावनाओं गुणों को प्रस्तुत करना। तो इसका आंसर हमारा जल्दी से बताइए कौन सा होगा। तो ग्यारहवें का आंसर होगा हमारा पहला भाषणम। तो चलिए जान लेते हैं क्या होता है। कह रहा कि संभाषणम का अर्थ क्या होता है, समान रूप से भाषण करना यानी समान रूप से बोलना होता है। समान रूप से भाषण का बार बार प्रयास करते करने से विद्यार्थी भाषण कौशल में निपुण हो जाते हैं। इसका मूल्यांकन इसी प्रकार से किया जा सकता है कि निरंतर श्रवण करने से करने से अच्छे विचारों की उत्पत्ति उत्पत्ति तथा दूसरों की गलती एवं स्वयं की गलती का ज्ञान होता है ज्ञान होता है। इसलिए हमारा ग्यारहवें का पहला सही होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं बारहवें प्रश्न की ओर, देखते हैं बारहवां प्रश्न हमारा क्या कर रहा है। कह रहा है कि गृह कार्यस्य मुख्य उद्देश्य अस्ति, यानी गृह कार्य का मुख्य उद्देश्य क्या है। तो जल्दी से बताइए गृह कार्य का मुख्य उद्देश्य क्या है। पहला कह रहा है कि छात्र गृह नवीन पाठ प्रस्तुत रुचि रुचि प्रदर्श प्रदर्शयेषु दूसरा कह रहा है कि अभिभावका जीवन, जीवनीय यत छात्र विद्या विद्या, विद्यालये किम किम पठति, पठन्ति। और तीसरा कह रहा है कि कि पाठ, पाठित पाठान पाठित पठान अधिकृत अभ्यास कुर्यम। और चौथा कह रहा है कि पठन छात्र रूपी वर्धनम। तो जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा बारहवें का। तो बारहवें का आंसर जल्दी से बताइए। तो आशा करते हैं सभी लोगों को पता होगा, सभी लोगों का आ भी रहा है, सही आ रहा है। तो इसका आंसर होगा हमारा तीसरा, पाठित पठान अधिकृत अभ्यास, अभ्यासम कुर्यम। यानी यहाँ अभ्यास दिया है, अधिक से अधिक अभ्यास करने की बात कर रहा है कि गृह कार्य का मुख्य उद्देश्य पढ़े हुए पाठों को अधिक से अधिक अभ्यास करना होता है। शिक्षक द्वारा कक्षा में जो पढ़ाया जाता है विषय, उसे गृह कार्य के रूप में दिए गए विषयों का मुख्य उद्देश्य ही यही होता है कि बालक जो होता है, विद्यार्थी जो होता है, विद्यालय में पढ़ाए गए पाठों का, विषयों का घर में अभ्यास करना, जिससे छात्रों को भली भांति भली भांति समझ में आ सके। इसी का कार्य अभ्यास करने से बालक में बालक में रुचि भी उत्पन्न होगी। यहाँ पे रुचि दिया है। और जो जीवनी यानी अभिभावकों को भी भी इससे प्रेरणा मिलेगी कि बालक हमारा पढ़ रहा है और गृह का, गृह नवीन पाठ पाठे तो रुचि रुचि प्रदर्शन यानी अभ्यास करने से वो खुद ही नवीन पाठों का निर्माण कर लेता है वो। तो इस आधार पे बारहवें का हमारा तीसरा सही होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, बारह तेरहवें प्रश्न पे देखते हैं। तेरहवां प्रश्न हमारा क्या कह रहा है। तेरहवां प्रश्न कह रहा है कि वाचन अभ्यास समय यानी वाचन के अभ्यास समय को कोपी यानी कौन सी छात्र पाठगस्य शब्दस्य स्थान किम स्थान किमपि अन्य शब्द वर्धति अध्यापक किम कर्तव्य यानी अध्यापक का कौन सा कर्तव्य होता है। तो जैसे इसका अर्थ क्या होगा ये जान लेते हैं कि वाचन अभ्यास अभ्यास समय कोपी छात्र छात्र पाठकस्य शब्द स्थाने किमपि सब अन्य शब्द वदति यानी इसका अर्थ क्या होता है एक बार जान लेते हैं हम। तो इसका अर्थ यह हुआ कि वाचन अभ्यास के समय में यद्यपि कोई भी छात्र पाठ के के पठन में उचित शब्द के स्थान पर अनुचित शब्द का उच्चारण करता है तो शिक्षक का कर्तव्य क्या होता है। यानी जो बालक होता है, अब जो वाचन के जो अभ्यास अभ्यास कार्य है उसमें जो उचित शब्द है उसका स्थान स्थान क्या है, कौन सा शब्द शुद्ध है कौन सा नहीं है, वो अनुचित शब्द का उच्चारण करता है तो इसके लिए अध्यापक का कौन सा कार्य होगा। तो आशा करते हैं ये सभी लोगों को पता होगा कि अध्यापक का क्या कार्य क्या होगा कि अगर बालक पढ़ रहा है और वो उचित उचित वाक्यों के स्थान पर अनुचित वाक्य का प्रयोग कर रहा है तो अध्यापक का कौन सा कार्य होगा। पहला कह रहा है कि पुनः पाठेथु इत्यादेश शीघ्रम शीघ्र शीघ्रमेव दा, दातव्य दा, दातव्यः। और दूसरा कह रहा है छात्र संपूर्णम अंश पठेव इति विचारस तत्क्षणम किमपि वक्तव्यम। और तीसरा कह रहा है कि तत्क्षणमेव शुद्धि कारणीय कारणीया। और चौथा कह रहा है कि श्यामपट्टे लिखत्वा छात्रम छात्र। तो जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर क्या होगा तेरहवें का। तेरहवें का आंसर जल्दी से बताइए कि तेरहवें का कह क्या रहा है कि वाचन वाचन अभ्यास के समय में यद्यपि कोई या यदि कोई भी बालक जो होता है पठन के उचित शब्द का स्थान पर, उचित शब्द के स्थान पर अनुचित शब्द का उच्चारण करता है तो एक शिक्षक का क्या कर्तव्य होता है। यानी बालक अगर विद्यालय में पढ़ा रहा, पढ़ा रहे हैं आप और वो पढ़ रहा है या फिर उसको पढ़ने के लिए कर रहे हैं तो वो उचित शब्दों के के स्थान पर अनुचित शब्दों का प्रयोग कर रहा है तो तो उसे दूर करने के लिए आप क्या करेंगे, अध्यापक का क्या कर्तव्य होता है। पहला कह रहा है पुनः पा पाठे तो इत्यादि शीघ्रमेव दायित्व, और दूसरा कह रहा है कि छात्र संपूर्ण अंश पठे पढ़ने के लिए कह रहा है, और तीसरा कह रहा है कि तत्क्षण तत्क्षण में से शुद्धि कर करणीया, और चौथा कह रहा है श्यामपट लिखित्वा छात्र। तो जल्दी से बता दीजिए कि इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर होगा हमारा दूसरा, छात्र संपूर्ण अंश पठेतु, यानी छात्र को जो है संपूर्ण पाठ को अंश को फिर से पढ़ने के लिए कहेंगे। इति विचार तस्य कमीप वक्तम, यानी छात्र का संपूर्ण अंश जो है अर्थात पूरा अंश पढ़ने के लिए पश्चात पश्चात पढ़े हुए अनुचित शब्दों का शुद्धिकरण कराएँ। यानी बालक जब पढ़ लेता है अशुद्धिकरण को, जो उसकी अशुद्धियाँ होती हैं उसको दूर करने के लिए उसको बताएँ फिर से। तो इस आधार पे हमारा तीसरे तेरहवें का हमारा दूसरा सही होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। एक बार जाते एक बार लाइक लाइक जरूर कर दीजिए सभी लोग और सब्सक्राइब कर लीजिए जिन भाइयों ने नहीं किया है। तो चौदहवां प्रश्न देखते हैं। चौदहवां प्रश्न हमारा क्या कह रहा है कि आर्यभट्ट आर्यभट्ट से योगदानम कस्मिन शास्त्रे अस्ति, यानी आर्यभट्ट का जो योगदान है वो किस किस शास्त्र के लिए है। तो पहला कह रहा है समाज शास्त्र, दूसरा ती, तीसरा सॉरी दूसरा कह रहा है वास्तुशास्त्र, और तीसरा कह रहा है कि गणित शास्त्र, और चौथा कह रहा है चिकित्सा शास्त्र। कह रहा है कि आर्यभट्ट का योगदान किस शास्त्र में के लिए जाना जाता है, किस शास्त्र के लिए है, किस शास्त्र का किया है आर्यभट्ट ने। तो पहला कह रहा है कि समाज शास्त्र, दूसरा कह रहा है वास्तुशास्त्र, और तीसरा कह रहा है गणित शास्त्र, और चौथा कह रहा है चिकित्सा शास्त्र। तो जल्दी से बताइए आर्यभट्ट ने, आर्यभट्ट का योगदान किस शास्त्र शास्त्र में है। तो जल्दी से बताइए इसका कौन सा सही होगा, जल्दी से बताइए इसका कौन सा सही होगा। तो तो चौदहवें का हमारा सही होगा गणित शास्त्र के लिए। आर्यभट्ट का योगदान गणित शास्त्र के लिए है। इन्होंने शून्य का आविष्कार किया था। आर्यभट्ट ने जो है शून्य का आविष्कार किया था। किसका आविष्कार किया था? शून्य का। आर्यभट्ट ने शून्य का आविष्कार किया था, आविष्कार किया था। और ज्योतिष शास्त्र के इतिहास की परंपरा निश्चित रूप से, आर्यभट्ट से आरंभ होती है। जो ज्योतिष शास्त्र है उसका भी आरंभ जो होता है, आरंभ हुआ है वो आर्यभट्ट से ही है। तो हम लोगों को पता ही है कि गणित गणित के जन्मदाता आर्यभट्ट ही हैं। तो हमारा चौदहवें का आंसर होगा गणित शास्त्र। तो चलिए आगे बढ़ते हैं पंद्रहवें प्रश्न की ओर। पंद्रहवा और अंतिम प्रश्न है, ये आप लोगों के लिए छोड़ दिया गया है। पंद्रहवें प्रश्न का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा कि अर्थशास्त्रीय प्रतिपादन अस्ति, अर्थशास्त्र के प्रतिपा-, प्रतिपादन कौन है। तो जल्दी से बताइए अर्थशास्त्र के प्रतिपादन कौन है। आशा करते हैं कि इसका आंसर सभी लोगों को पता होगा। जल्दी से बताइए अर्थशास्त्र के प्रतिपादन कौन है। तो इसका आंसर हमारा होगा चरक, दूसरा कालिदास, तीसरा कह रहे हैं कौटिल्य और चौथा कह रहा है सुश्रुत। तो जल्दी से बता दीजिएगा इसका कमेंट बॉक्स में आंसर क्या होगा। पंद्रहवें का कह रहा है कि अर्थशास्त्र प्रतिपादन अस्ति, अर्थशास्त्र के प्रतिपादक कौन है। कह रहा है कि चरक है, कालिदास है, कौटिल्य है और चौथा कह रहा है सुश्रुत। तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। कोई भी ऐसा ऐसा बालक या भाई बहन नहीं है जिन्होंने कमेंट बॉक्स में अभी तक अपना सुझाव नहीं दिया है, तो आगे आगे की क्लास के लिए सुझाव जरूर दीजिएगा कि आगे की क्लास किस पे बनाई जाए। तो इसका पंद्रहवें का आंसर जरूर बताइएगा कि अर्थशास्त्र के प्रतिपादक कौन है, चरक हैं या फिर कालिदास हैं या फिर कौटिल्य हैं या सुश्रुत हैं। तो आंसर सभी के नीचे दिए गए हैं, आप लोग एक बार देख लीजिएगा, आंसर दिए गए हैं। आशा करते हैं आज की क्लास पंद्रह जो महत्वपूर्ण प्रश्न लिए गए हैं संस्कृत शिक्षण पे आप लोगों को पसंद आए होंगे। तो जाते जाते एक बार यस कर दीजिए अगर अच्छे क्लास आज के लगे होंगे तो, और अगली क्लास किस पर बनाई जाए तो बता दीजिएगा। तो आज के लिए इतने ही।